गोल आपका, ड्रीम हमारा। Welcome to electrical Mela. Welcome students, इस वीडियो लेक्चर में हम calibration of ammeter and voltmeter को डीसी पोटेंशियोमीटर से किस तरीके से किया जाता है इसको देखेंगे, उसके डायग्राम को देखेंगे और कुछ अच्छी तरीके से हम समझेंगे कि इसका फ़ायदा क्या है और पोटेंशियोमीटर को क्यों यूज़ किया गया है। तो इस वीडियो को अगर आप पूरा देखते हैं तो आपको आपके जो यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम में फाइव टू टेन मार्क्स का क्वेश्चन आता है इस टॉपिक से कि calibration of ammeter और voltmeter इस तरीके से दिया होता है, जिसमें हमको डायग्राम बनाना होता है इस तरीके का और इसको समझाना होता है, तो वो आप क्लियर कर पाएंगे और अच्छी तरीके से लिख भी पाएंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही दूसरे अच्छे वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे calibration of ammeter को, ठीक है। तो कैलिब्रेशन का ammeter करें, कैलिब्रेशन करेंगे हम अपने ammeter का, वो भी यूज़ करके किसका, डीसी पोटेंशियोमीटर का। तो डीसी पोटेंशियोमीटर के बारे में थोड़ा मैं आपको बता दूं कि डीसी पोटेंशियोमीटर यूज़ होता है करंट मेज़रमेंट में, वोल्टेज मेज़रमेंट में और पावर मेज़रमेंट भी किया जा सकता है। तो जो इसका जो मेज़रमेंट का तरीका होता है पोटेंशियोमीटर का, उसमें क्या होता है कि ये कंपेयर करता है एक अननोन ईएमएफ को एक नोन ईएमएफ से, जिसके कारण ये एग्जैक्ट वैल्यू निकाल लेता है वोल्टेज की, और इसकी जो रीडिंग होती है बहुत एक्यूरेट होती है। एक्यूरेट होने की वजह से इसका इस्तेमाल calibration of ammeter और voltmeter के लिए और वाट मीटर के लिए किया जाता है। तो कैलिब्रेशन का मतलब क्या है, जैसे कि ammeter है, ammeter को आप बहुत दिनों से यूज़ करते आ रहे हो, जिसके कारण उसमें क्या आ गया, आपको लगता है कि कहीं ये रीडिंग गलत तो नहीं दे रहा है। क्या होता है, एजिंग प्रॉब्लम के कारण ये जो मीटर्स होते हैं उनकी जो रीडिंग है वो एक्यूरेसी कम होने लगती है, उसमें एरर बढ़ने लगता है, जिसके लिए हमको उसको कैलिब्रेट करके देखना पड़ता है ट्रू वैल्यू से। तो जो पोटेंशियोमीटर है ये हमको ट्रू वैल्यू देता है, एग्जैक्ट मेजरमेंट देता है, और उस वैल्यू को हम कंपेयर करते हैं ammeter की वैल्यू से और देखते हैं कि वो दोनों सेम आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। और अगर सेम नहीं आ रहे हैं तब हम ammeter में कुछ स्मॉल एडजस्टमेंट्स करते हैं और उसके बाद ये ammeter हमारा कैलिब्रेट हो जाता है एक्यूरेट वैल्यूज़ के लिए। तो इस तरीके से कैलिब्रेशन का कंसेप्ट हमको मैंने आपको बता दिया है और हम पहला देखने वाले हैं calibration of ammeter को। तो calibration of ammeter में हम इस तरीके की सर्किट का यूज़ करते हैं जिसमें कि स्टेबलाइज्ड डीसी सप्लाई दी जाती है। साथ में दो रियोस्टेट हमने यूज़ किए हैं, एक रियोस्टेट है कोर्स एडजस्टमेंट के लिए जिसमें हम ज़्यादा वैल्यू का एडजस्टमेंट करते हैं, और एक है फाइन एडजस्टमेंट जिसमें हम कम वैल्यू का, एकदम स्मॉल वैल्यूज़ का एडजस्टमेंट करते हैं।
साथ में ammeter को हमने सीरीज़ में जोड़ दिया है स्टैंडर्ड रजिस्टर से, जिसकी वैल्यू हमको नोन होती है। इस नोन वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस के अक्रॉस हम क्या लगा देते हैं, पोटेंशियोमीटर, और सप्लाई को यहाँ से स्टार्ट करते हैं, चालू करते हैं। चालू करने से क्या होगा कि ये जो करंट है वो इस तरीके से फ्लो हो जाएगा ammeter के थ्रू इस स्टैंडर्ड रजिस्टर से होके। मान लो ये करंट की वैल्यू है I S, तो ये जो ammeter है ये I S को क्या करेगा, रीड कर लेगा। तो ammeter की एक रीडिंग आएगी I S के लिए, और ये जो एस है इसके अक्रॉस क्या हो जाएगा, पोटेंशियल ड्रॉप हो जाएगा, जिसको हम बोल रहे हैं एस। वोल्टेज ड्रॉप होगा क्योंकि रेजिस्टेंस एस से होकर के करंट फ्लो हो रहा है। और इस वोल्टेज ड्रॉप को हमारा जो पोटेंशियोमीटर है ये हमारा मेज़र कर लेता है, और इस वोल्टेज ड्रॉप से हम क्या निकाल सकते हैं, करंट की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। क्योंकि पोटेंशियोमीटर जो होता है हमारा वो एक्यूरेट वैल्यू मेज़र करता है, किसका, स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस के अक्रॉस होने वाले ड्रॉप का, वीएस का। तो वीएस को जब हम स्टैंडर्ड नोन रेजिस्टेंस से हम लोग क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, उसकी रेजिस्टेंस की वैल्यू से जब डिवाइड करते हैं तो हमको क्या मिलता है, उस स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस एस के थ्रू फ्लो होने वाला करंट I S. और ये जो I S की वैल्यू है इसको हम कंपेयर करते हैं ammeter की रीडिंग के साथ, ठीक है, इसको हम कंपेयर करते हैं ammeter की करंट रीडिंग के साथ। अगर दोनों सेम नहीं है, अगर दोनों सेम नहीं आते, इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ एडजस्टमेंट हमको ammeter में करनी पड़ेगी, क्योंकि पोटेंशियोमीटर से जो हम रीडिंग लेते हैं उसको हम क्या मानते हैं, ट्रू मानते हैं, एक्यूरेट मानते हैं, और ऐसा ही ammeter को भी होना चाहिए, जिसके लिए हम उसको दोनों को क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं। और अगर वो सेम नहीं होते तो हम एडजस्ट करते हैं ammeter की सेटिंग्स को। वो कैसे एडजस्ट कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए दो टाइप के एडजस्टर दिए हुए हैं, एक है फाइन एडजस्टमेंट और एक है कोर्स एडजस्टमेंट। तो इन एडजस्टर्स का यूज़ करके, एक्चुअल में रेजिस्टेंस ही है, इनका यूज़ करके जो ammeter है, ठीक है, ammeter की जो रीडिंग है उसको हम क्या लाते हैं, पोटेंशियोमीटर की रीडिंग IS के बराबर लेकर के आते हैं, जिससे हमारा जो ammeter है वो क्या हो जाता है, कैलिब्रेट हो जाता है। इसके बारे में ध्यान रखिए कि this method of calibrating ammeter is very accurate, मतलब कि एक स्टैंडर्ड माना जाता है पोटेंशियोमीटर को calibration of ammeter के लिए, तो बहुत एक्यूरेट रिजल्ट मिलते हैं, बहुत अच्छा कैलिब्रेशन होता है इसमें। तो इस तरीके से ammeter of sorry calibration of ammeter को मैंने यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया। एग्जाम में आए तो आप ये डायग्राम जरूर बताना और इस डायग्राम का क्या करना, एक्सप्लेनेशन दे देना, दो चार लाइन में ही सही लेकिन एक्सप्लेनेशन दे देना, कौन किससे कैसे कनेक्टेड है ये बता देना। उसके बाद ये ज़रूर बताना कि पोटेंशियोमीटर कैसे रीड करता है करंट की वैल्यू को। तो वो करंट की वैल्यू रीड नहीं करता, वो क्या करता है, वोल्टेज की वैल्यू मेज़र करता है, वोल्टेज ड्रॉप की वैल्यू मेज़र करता है, और जो करंट है उससे हम लोग निकाल लेते हैं फॉर्मूला लगा के, जिसमें हमको एस की वैल्यू पहले से पता होती है। और एस क्या है, स्टैंडर्ड रजिस्टर का रेजिस्टेंस है, जो कि इसका यूनिट क्या है, ओम में है, और जो वोल्टेज मेज़र होता है पोटेंशियोमीटर से उसका यूनिट होता है वोल्ट में, तो हमको जो करंट मिलता है वो एम्पियर में मिल जाता है।
जिससे हम ammeter की जो रीडिंग आ रही होती है उसको कंपेयर करके फिर एडजस्टमेंट्स करके कैलिब्रेशन कर लेते हैं। तो मुझे लगता है आपको ये समझ में आया होगा। इसके बाद देखते हैं calibration of voltmeter. अब voltmeter को कैसे कैलिब्रेशन करेंगे? सिमिलर टाइप का सर्किट डायग्राम आपको फिर से बनाना है, लेकिन इसमें क्या करना है, जो voltmeter है उसको पैरेलल में कनेक्ट कर देना है। इस voltmeter को पैरेलल में कनेक्ट करना है किसके, वोल्टेज रेशियो बॉक्स के। और वोल्टेज रेशियो बॉक्स क्या करता है कि जो भी वोल्टेज यहाँ पर अपीयर हो रहा है voltmeter के क्रॉस में, इस voltmeter को पोटेंशियोमीटर के स्पेसिफाइड रेटिंग या स्पेसिफाइड वोल्टेज के अनुरूप वोल्टेज रेशियो बॉक्स उसको चेंज कर देता है, स्टेप डाउन कर देता है। ये जो वोल्टेज मिल रहा है फ्रेंड्स, ये voltmeter के क्रॉस जो वोल्टेज मिल रहा है, इस वोल्टेज को ये क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है और पोटेंशियोमीटर का स्पेसिफाइड वैल्यू क्या होती है, बहुत कम होती है। कम वोल्टेज के लिए वो अच्छा होता है, एक्यूरेट होता है। तो ये जो वोल्टेज है, जो हाई वोल्टेज है, इसको क्या करता है कि स्केल डाउन कर देता है, स्टेप डाउन कर देता है यूजिंग वोल्टेज रेशियो बॉक्स से। और ये जो वोल्टेज रेशियो बॉक्स से स्टेप डाउन वोल्टेज है, इसको हम भेज देते हैं पोटेंशियोमीटर में। और पोटेंशियोमीटर क्या करता है, इस वोल्टेज को मेज़र कर लेता है एक्यूरेटली। अब जो पोटेंशियोमीटर की जो वोल्टेज रीडिंग है उसको हम मिलाते हैं voltmeter के साथ और voltmeter के साथ कंपेयर करके देखते हैं कि कहीं वो दोनों अलग अलग तो नहीं है। और अगर उनकी वैल्यूज़ अलग अलग होती हैं तो पोटेंशियोमीटर की जो वैल्यू है उसको हम एक्यूरेट मान लेते हैं और एक्यूरेट मानने के बाद में voltmeter में वैसा ही रीडिंग लाने के लिए ये सब दो एडजस्टमेंट दिए हुए हैं, फाइन एडजस्टमेंट और कोर्स एडजस्टमेंट, इन दोनों का यूज़ करके हम उसको एडजस्ट करते हैं। एडजस्ट करने की वजह से जो हमारा voltmeter का रीडिंग है वो पोटेंशियोमीटर के रीडिंग के साथ मैच करता है, जिससे कि हमारा voltmeter है वो कैलिब्रेट हो जाता है। मुझे लगता है ये कैलिब्रेशन का कंसेप्ट आप सभी स्टूडेंट्स को समझ में आ गया होगा। अगर एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आता है तो आप क्या करिए, पहले इस डायग्राम को बनाइए, सर्किट डायग्राम को बनाइए और इस सर्किट डायग्राम में किस तरह से क्या-क्या चीज़ें कनेक्टेड है उसको बताइए। जैसे कि स्टेबलाइज्ड डीसी वोल्ट सप्लाई दिया हुआ है। स्टेबलाइज्ड डीसी सप्लाई का मतलब एक कांस्टेंट स्टेबल सप्लाई देने का होता है जिसमें फ्लक्चुएशंस ना हो, और उसके साथ फाइन एडजस्टमेंट को कनेक्ट किया है जो कि एक रियोस्टेट है, और उसके साथ फिर पैरेलल में एक रियोस्टेट कनेक्ट करके कोर्स एडजस्टमेंट कनेक्ट किया है। कोर्स एडजस्टमेंट देने के बाद उसके पैरेलल में हमने क्या लगा दिया है, voltmeter, और voltmeter के पैरेलल में ही वोल्टेज रेशियो बॉक्स कनेक्टेड है और साथ में पोटेंशियोमीटर को दो टर्मिनल दिए गए हैं जिसके अक्रॉस वो वोल्टेज की रीडिंग मेज़र करता है या देता है। ठीक है, तो इस तरीके से इसको डायग्राम को आप एक्सप्लेन कर सकते हो और उसके बाद आप ये सारी चीज़ें लिख सकते हो, ये कंसेप्ट आपको काम आएंगे। तो इस तरह का जो प्रोसेस हम यूज़ करते हैं जिसमें voltmeter की रीडिंग को पोटेंशियोमीटर से प्राप्त जो मेजर्ड वैल्यू है वोल्टेज की उससे कंपेयर करके voltmeter में होने वाले चेंजेस को क्या करते हैं, एडजस्ट करते हैं और उसको इक्वल करते हैं पोटेंशियोमीटर की रीडिंग के। इससे हमको कैलिब्रेट हो जाता है हमारा voltmeter और voltmeter भी आगे दूसरे काम में एक्यूरेटली मेजरमेंट करता है।
तो स्टूडेंट्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है। और आप कमेंट कर सकते हैं इस वीडियो के बारे में, अपने सजेशन दे सकते हैं, अपने कोई डाउट है तो वो पूछ सकते हैं। और आपको अगर किसी दूसरे टॉपिक पर भी वीडियो चाहिए इसी तरीके का कंसेप्चुअल वीडियो, तो आप वो भी कमेंट करके हमको बताइए। आपके कमेंट के अनुसार ही हम आगे वीडियोस बनाते रहेंगे। तो अगले वीडियो तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं।